नेक्स्ट एक्सरसाइज है exercise 1.5, classify the following numbers as rational और इररेशनल। तो आपको बताना है ये नंबर्स जो दिए हैं ये रैशनल हैं या इररेशनल हैं। तो बात को समझना, रूट फाइव जो है तो रूट फाइव क्योंकि इररेशनल होता है, जब भी किसी रैशनल को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है, कुछ भी ऐड कर लो, माइनस कर लो, मल्टीप्लाई कर लो, डिवाइड कर लो किसी इररेशनल के साथ, ठीक है, ये अभी मैंने थ्योरी में पढ़ाया आप लोगों को, तो हमेशा आंसर जो है, चाहे तुम प्लस करो, माइनस करो, डिवाइड करो, मल्टीप्लाई करो, आंसर हमेशा एक इररेशनल आएगा। तो मैं डायरेक्टली, क्योंकि मैंने ये रूल पढ़ा है तो मैंने डायरेक्टली बोल दिया this number is irrational. Clear है? चलिए उसके बाद मुझे दिया है क्या, ये सेकंड वाला पार्ट। तो फर्स्ट पार्ट के लिए तो इररेशनल हो गया। सेकंड पार्ट देखिएगा, सेकंड पार्ट के लिए मैं क्या बोलूंगा, सेकंड पार्ट के लिए मैं बोलूंगा three plus root of twenty three bracket के अंदर है और बाहर लिखा है माइनस रूट ट्वेंटी थ्री। तो पहले क्यों ना मैं ब्रैकेट ओपन कर दूं, तो ये आ जाएगा थ्री प्लस रूट ट्वेंटी थ्री, क्योंकि ब्रैकेट के बाद माइनस रूट ट्वेंटी थ्री लिखा है तो ब्रैकेट ऐसे ही ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब देखना plus twenty three plus root twenty three minus root twenty three, ये पूरा कट जाएगा, आंसर आएगा सिर्फ थ्री। तो इसका मतलब ये रैशनल नंबर है। क्लियर? चलिए दूसरा समझिएगा क्या, two by root seven upon seven root seven, तो two by root two root seven upon seven root seven, root seven root seven cut जाएगा क्योंकि इन दोनों का रिलेशन, इसका रिलेशन टू के साथ मल्टीप्लाई था, इसका रिलेशन सेवन के साथ मल्टीप्लाई था, ऊपर नीचे जब मल्टीप्लाई में चीजें होती हैं तो कट जाती हैं, ये फ्रैक्शन आएगा टू बाय सेवन, इसका मतलब ये रैशनल नंबर आ गया, ठीक है। तो this is a rational number, ठीक है, क्योंकि हम इसको P, P बाय क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर आप देखते हैं टू बाय सेवन को सॉल्व करके तो आप वैसे आप अपना जवाब दे सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन हो गया एक्सरसाइज वन पॉइंट फाइव का। ये मुझे लगता था इस तरह के क्वेश्चन आएंगे स्कूल एग्जाम में। Simplify each of the following expressions. चलिए अब सिंप्लीफाई करना है, सिंपल सिंप्लीफाई करना है। तो देखना ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है, ब्रैकेट के अंदर लिखा है थ्री प्लस रूट थ्री और नेक्स्ट ब्रैकेट में लिखा है टू प्लस रूट टू। तो ये तुम्हारा लगेगा कौन सा, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो थ्री पहले टू से मल्टीप्लाई होगा, फिर थ्री रूट टू से मल्टीप्लाई होगा, तो ये होगा three root two, sorry three two into six, मतलब थ्री इंटू टू इज सिक्स, तो ये आ गया six, three into two is six, three into plus root two, तो ये आ जाएगा प्लस थ्री रूट टू।
ठीक है, फिर प्लस टू रूट थ्री और root three plus root two, ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो root three into root two plus का साइन और ये आ जाएगा रूट सिक्स। क्लियर? इसको सॉल्व कर लीजिए, तो इसको सॉल्व करने पे क्या आ रहा है देखिएगा, इसको सॉल्व करने पे ये हमारा आ रहा है, बस ये सॉल्व हो गया, इसके आगे ये हमारा सॉल्व हो नहीं सकता। देखो प्लस इसमें कुछ भी कोई चीज किसी से प्लस नहीं होगी, तो बस ये चीज सॉल्व हो जाएगी ऐसे कैसे। क्लियर है? चलिए और क्या कर सकते हैं, फोर्थ वाले में देखिएगा रूट फाइव मल्टीप्लाई होगा रूट फाइव के साथ, तो रूट फाइव का स्क्वायर आएगा। दूसरा रूट फाइव मल्टीप्लाई होगा किसके साथ, तो रूट फाइव मल्टीप्लाई होगा रूट टू के साथ, तो ये आ जाएगा प्लस रूट टेन। फिर माइनस रूट टू मल्टीप्लाई होगा रूट फाइव के साथ, तो ये आ जाएगा माइनस रूट टेन, ठीक है, और minus into minus plus root two into root two, तो रूट टू का स्क्वायर। क्लियर? तो प्लस टेन माइनस टेन ये कट गया, रूट फाइव का स्क्वायर मतलब फाइव माइनस रूट टू का स्क्वायर मतलब टू, तो फाइव माइनस टू मतलब थ्री, तो इसका आंसर आएगा सिर्फ थ्री। क्लियर है? चलिए इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको स्कूल एग्जाम में भी देखने को मिल सकते हैं। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा सॉल्व हो गया, क्लियर करते हैं बोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो rationalise the denominators of the following. Word rationalise क्या होता है, इसके ऊपर पक्का एक क्वेश्चन आएगा। रैशनलाइज वर्ड का मतलब ये कि हमें हमेशा डिनोमिनेटर में कभी रूट नहीं छोड़ना, तो डिनोमिनेटर में कभी रूट नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए हम मेथड यूज करते हैं रैशनलाइजेशन। ठीक है, अब देखना तुम्हें एक क्वेश्चन दिया है वन बाय रूट सेवन, तो वन बाय रूट सेवन नीचे रूट नहीं चाहिए, तो वन बाय रूट सेवन नीचे रूट नहीं चाहिए, इसका मतलब क्यों ना मैं मल्टीप्लाई करूं, नीचे से रूट कैसे हट सकता है जब सिमिलर वैल्यू इसके साथ मल्टीप्लाई कर दी जाए। तो रूट सेवन जब इसका मल्टीप्लाई होगा तो नीचे सेवन आ जाएगा, और क्योंकि मैं नीचे कोई क्वांटिटी अपने से डाल रहा हूं तो सिमिलर क्वांटिटी मुझे न्यूमरेटर में भी डालनी है, तो ये आ जाएगा तुम्हारा कितना, रूट सेवन अपॉन सेवन। खत्म कहानी, बस इतना ही करना था, रैशनलाइज करना था, वो हमने कर दिया। तो फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड देखिएगा, सेकंड में क्या है, सेकंड में इन्होंने बोला है वन अपॉन रूट सेवन, ठीक है, माइनस रूट सिक्स। अब आप बात को समझना, यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी कौन सी, a minus b whole square. तो a माइनस बी अगर मैं होल स्क्वायर कर दूं, ठीक है, तो चीज सॉल्व हो रही है नहीं, आपको यहाँ पे आइडेंटिटी लगेगी a प्लस बी और a माइनस बी। तो यहाँ पे देखना a plus b a minus b क्यों बोला सर आपने, क्योंकि भाई मुझे नीचे से रूट हटाना है एकदम। ये अगर a है, ये अगर b है, तो मैं सिमिलर एक वैल्यू यहाँ पे मल्टीप्लाई तो करूंगा, बट उसका साइन डिफरेंट होगा। यहाँ पे माइनस है, हम प्लस के साइन को करेंगे। देखना क्यों, अगर यहाँ प्लस है या माइनस है, इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आइडेंटिटी हमने बचपन में पढ़ी है, ये आ जाएगी A square minus B square, यही आएगी। इस आइडेंटिटी को हम यहाँ यूज करते हैं। चलो कैसे करेंगे देखना, one by root seven minus root six है, इसमें मल्टीप्लाई कर दो न्यू, इसके डिनोमिनेटर में एक यहां पे आ जाएगा root seven plus root six, ये चीज आ जाएगी। तो डिफरेंट साइन ले लिया। अब क्योंकि ये क्वांटिटी मैंने अपने से डाली है तो सिमिलर क्वांटिटी ऊपर भी डालनी है, ये आ जाएगा root seven plus root six. Clear. अब देखना ये a माइनस बी, ये a प्लस बी, इसको सॉल्व करने पे नीचे आ जाएगा रूट सेवन का स्क्वायर, तो रूट सेवन का स्क्वायर माइनस रूट सिक्स का स्क्वायर, नीचे से रूट हटता हुआ दिखेगा आपको। और ऊपर क्या आ गया, ऊपर आ गया root seven plus root six, बस, क्योंकि ये पूरी चीज इससे मल्टीप्लाई हो रही है ना, ठीक है। अब यहां पे क्या आंसर आया, ये आंसर हमारा आ जाएगा root seven plus root six upon, upon क्या, सेवन माइनस सिक्स, तो सेवन माइनस सिक्स मतलब वन, और इसका आंसर आ जाएगा root seven plus root six. Clear है। तो ये हमने तरीका अपनाया फर्स्ट और सेकंड सॉल्व करने का। फोर्थ भी देख लो, चलो फोर्थ को कैसे करोगे, फोर्थ के लिए भी सेम आइडेंटिटी हम लगाते हैं, नीचे से रूट हटाना है हमें। चलो इसको हटाते हैं यहां से। क्वेश्चन क्या है, one upon root seven minus two, ठीक है। इसमें अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं रूट सेवन प्लस टू और यहां पे रूट सेवन प्लस टू, ठीक है, तो क्या होगा देखना, A square minus B square, तो डिनोमिनेटर में आ जाएगा सेवन रूट सेवन का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर, और न्यूमरेटर में आ जाएगा रूट सेवन प्लस टू, ठीक है। नीचे सॉल्व करने पे क्या आ रहा है, ये आ रहा है root seven plus two upon root seven का स्क्वायर मतलब सेवन माइनस फोर, और सेवन माइनस फोर होता कितना है देखना, रूट सेवन प्लस टू तो ये हो गया, अपॉन सेवन माइनस फोर तो ये होगा थ्री। क्लियर, तो ये है हमारा आंसर। क्लियर। इस तरीके से हमें क्वेश्चन नंबर फाइव एक्सरसाइज 1.5 से अटेम्प्ट करना है। अच्छा क्वेश्चन है, इस वैरायटी के क्वेश्चंस आ सकते हैं बच्चों। चलो।